हेलो एवरीवन, रोज़ की तरह आज भी मैं आपके लिए एकदम न्यू टिप्स एंड ट्रिक्स लेके आई हूँ जो आपके किचन और घर के काम को आसान और बेहतर बनाएंगे। तो चलिए वीडियो को देख लेते हैं। वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक ज़रूर करिएगा, फैमिली और दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा। साड़ी को हम जब हैंगर में लगा कर रखते हैं तो साड़ी एक साइड में ज़्यादा झुक जाती है, जिसकी वजह से एक हैंगर में से साड़ी निकालते हैं तो दूसरे हैंगर का साड़ी खुद ब खुद धीरे धीरे फिसल कर गिर जाती है। तो ये प्रॉब्लम नहीं हो उसके लिए मैं आपको बहुत ही बढ़िया टिप बताऊंगी। साथ ही साथ साड़ी में ब्लाउज़ को भी कैसे रखें जिससे साड़ी पहनते टाइम ब्लाउज़ को ढूंढना नहीं पड़े, और अगर हैवी साड़ी है तो उसे कैसे रखें जिससे वो एकदम अच्छे से सेफ रहे। तो साड़ी से रिलेटेड इन सारे प्रॉब्लम को हम एक साथ सॉल्व करेंगे। तो पहले हैंगर में से साड़ी फिसल कर नहीं गिरे उसके लिए हमें हैंगर में साड़ी को इस तरीके से लगाना है। ये देखिए ऐसे, बस ऊपर के साइड से एक साइड को अंदर डालेंगे और दूसरे साइड को लेंगे और उसके अपोजिट उसे डालेंगे। और ये देखिए कुछ इस तरीके से अगर आप साड़ी को रखेंगे हैंगर में तो कितनी भी हैवी साड़ी हो बिल्कुल भी हैंगर में से नहीं गिरेगी। अब चलिए साड़ी के सेट का ब्लाउज़ को भी फोल्ड करके इसके अंदर रख देते हैं ताकि साड़ी पहनते टाइम ब्लाउज़ को ढूंढना नहीं पड़े। तो ब्लाउज़ को फोल्ड करके साड़ी के एक साइड को उठाकर उसके अंदर डालकर वापस से साड़ी को फोल्ड कर दें और इस तरीके से रखने से ब्लाउज़ साड़ी में से बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलेगा। आपने नोटिस किया होगा जब हम साड़ी को ज़्यादा दिन के लिए हैंगर में हैंग करके कबट में रख देते हैं तो उसके बाद जब देखो तो साड़ी के ऊपर थोड़ा बहुत धूल मिट्टी आ जाता है, क्योंकि अलमीरा के अंदर भी धूल जाता ही है थोड़ा बहुत। तो ज़्यादा दिन के लिए साड़ी को हैंग करके रख रही हैं तो उसके पहले आप क्या करें कि साड़ी के ऊपर एक पुराना टी शर्ट लगा दें इस तरीके से। इससे पुराने टी शर्ट का रीयूज भी हो जाएगा और साड़ी भी एकदम अच्छे से सेफ रहेगी। अगर खुला हुआ किचन रहता है तो डब्बों के ऊपर धूल मिट्टी बहुत ज़्यादा आता है, साथ ही साथ इसके ऊपर एक चिपचिपा परत भी हो जाता है जिसे हमें बार-बार साफ़ करना पड़ता है। तो अगर आपका किचन खुला हुआ है तो आप जिस डब्बे को बार-बार यूज नहीं करती हैं, जैसे कि अचार वगैरह का डब्बा रहता है तो उसे रोज़ नहीं यूज करते हैं, छोटे से डब्बे में हम अचार निकाल लेते हैं, तो बड़े वाले डब्बे को इस तरीके से पॉलीथीन से कवर करके रखें। इससे ये जल्दी से गंदा नहीं होगा और ख़राब भी नहीं होगा।
अगर किचन छोटा होता है तो परेशानी बहुत होती है खाना बनाने में भी, और खाना बनाने के सामान को रखने का जो कंटेनर रहता है उसे रखने की भी प्रॉब्लम होती है। तो यहाँ पर ये जो बॉक्स है ना, इसमें मैंने बच्चों का चॉकलेट वगैरह रखा है। तो इसे मैं कैसे रखती हूँ अपने किचन में वो मैं आपको दिखाना चाहती हूँ। बहुत ही यूज़फुल है और शायद आपने कभी नहीं देखा होगा। तो ये देखिए, ये मैंने डबल साइड टेप इसके लिड के ऊपर चिपका दिया है। फ्रेंड, अगर वीडियो ज़रा सा भी पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, फैमिली और दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अब चलिए इसे मैं किचन में लगा देती हूँ। तो यहाँ पर मेरे किचन में ऊपर का जो कबर्ड है ना, उसके नीचे वाले हिस्से में मैं इसे चिपकाऊंगी। तो इसके लीड को पहले इस तरीके से इसमें चिपका देती हूँ। थोड़ा सा अच्छे से दबाएंगे ताकि ये एकदम अच्छे से चिपक जाए। अब ये देखिए, ये जो कंटेनर है ना, इसे बस इसके लीड के अंदर डालकर हल्का सा प्रेस करना है। आसानी से इसमें लगा रहता है और इसे निकालने में भी कोई दिक्कत नहीं आती है, एकदम आसानी से निकल जाता है। तो इसे खोलना बंद करना तो आसान है ही, साथ ही साथ मेरे किचन का थोड़ा सा जगह भी बच गया। तो एकदम अमेजिंग है ना, आप भी एक बार ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही यूजफुल टिप है। इसको हिलाने के बाद भी नहीं गिरता है। जब हम मोबाइल टैबलेट ख़रीदते हैं तो उसके साथ में इस तरीके का फोम आता है। ये फोम मोबाइल टैबलेट के स्क्रीन को प्रोटेक्ट करने के लिए लगा रहता है ताकि वो ख़राब नहीं हो। तो इसको मैं कैसे यूज़ करती हूँ वो मैं आपको बताती हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक कंटेनर लिया है, इसको रख कर इसके बराबर में इसे काट लेंगे। मैंने पहले भी इसका टिप बताया है कल के वीडियो में, अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इससे हमने बर्तन धोने का स्क्रबर बनाया है, तो ज़रूर से देखिएगा, बहुत ही यूजफुल है। तो आप देख सकती हैं इसे मैंने सर्कल शेप में काट लिया है। अब इसे इस कंटेनर में डाल देंगे। आप चाहे तो इसके अंदर थोड़ा सा कॉटन या फिर कॉटन का कपड़ा डाल दें या फिर ऐसे ही लगा दें। तो मैं इसको ऐसे ही लगा रही हूँ, ये देखिए। अब जो हमारे पास सुई रहती है ना, मशीन की सुई हो या फिर हाथ से सिलने वाली सुई हो, आप सुई को इसके अंदर इस तरीके से लगा दें। सुई को इसमें रखने से सुई इधर-उधर गुम भी नहीं होगा। अगर आप सिलाई करने बैठी हैं और सुई को इधर-उधर रख देती हैं तो उस टाइम के लिए भी आपको ये बहुत ही यूजफुल लगेगा। सुई को इसमें इस तरीके से रख दें। तो ये हमारा सुई रखने का ऑर्गेनाइज़र बनके तैयार हो गया है। आप इसे एक बार बना कर रख लें, बहुत टाइम तक ये आपको काम में आएगा और इसे बंद करना भी आसान है।
स्टील स्क्रबर का यूज हम करते हैं अपने गंदे बर्तनों को साफ़ करने के लिए। तो जो बर्तन को साफ़ करता है उसे भी तो साफ़ करना ज़रूरी रहता है ना। तो मैं इसे कैसे क्लीन करती हूँ वो मैं आपको बताती हूँ। वीक में एक बार मैं इसे ज़रूर साफ़ करती हूँ। तो उसके लिए हम गैस को ऑन करेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखेंगे और इस तरीके से इसके ऊपर इसको कुछ सेकेंड के लिए ऐसे उलटते पलटते जला लेंगे। ऐसा करने से ये जो स्क्रबर है बहुत अच्छे से क्लीन हो जाता है। इसके अंदर जो फंसे हुए कचरे रहते हैं बारीक बारीक वो भी निकल जाते हैं। तो इसे ठंडा होने के बाद वापस से यूज़ करना शुरू कर दें। जब हम खाना बनाते हैं तो थोड़ा बहुत खाना बच ही जाता है। जैसे कि नाश्ते में पराठा बनाते हैं तो एक दो पराठा बच जाता है और ये एकदम ठंडा हो जाता है। ठंडा पराठा खाना किसी को भी पसंद नहीं रहता है। ये एकदम सूखा सूखा भी हो जाता है। तो इसे वापस से गर्म करने का मैं आपको बहुत ही बढ़िया ट्रिक बताती हूँ। वापस से घी तेल कुछ भी नहीं लगाएंगे, मगर इसे एकदम ताज़ा करेंगे। तो गैस पर प्रेशर कुकर को गर्म कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे आधा गिलास पानी। अब हम प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे। बस ऊपर से ऐसे ही रखना है, सीटी नहीं लगाना है। पानी को गर्म होने देंगे। तब तक हम पराठे को इस तरीके से फोल्ड करेंगे और इसे एक स्टील के टिफ़िन में इस तरीके से रख कर टिफ़िन को बंद कर देंगे। यहाँ पर हमें स्टील का टिफ़िन लेना है, प्लास्टिक का नहीं। अब यहाँ पर देख लेते हैं पानी गर्म हो गया है, ये देखिए। अब इसके अंदर हम टिफ़िन को रख देंगे और वापस से प्रेशर कुकर के ढक्कन को ऊपर से ऐसे रख कर बंद करेंगे। पूरा नहीं बंद करना है, बस ढकना है। एक मिनट के लिए इसे छोड़ दें। उसके बाद गैस को बंद करेंगे और टिफ़िन को प्रेशर कुकर में से निकाल लेंगे। ये हमने इसको बाहर निकाल लिया। थोड़ा सा टिफ़िन को ठंडा होने देंगे, उसके बाद इसे खोलते हैं। मैंने यहाँ पर पराठे को गर्म किया है। आप इस तरीके से roti को भी गर्म कर सकती हैं। और ये देखिए, पराठा एकदम गर्म हो गया है और एकदम नरम भी हो गया है। मतलब लग ही नहीं रहा है कि ये वही पराठा है जो हमने सुबह में बनाया था। एकदम ताज़ा हो गया है। और दोनों पराठे का कलर भी आप देखकर खुद ही समझ जाएंगी कि ये जो पराठा है थोड़ा सा डार्क कलर आ गया है, क्योंकि जो ऑयल है इसका वो बाहर आ गया है। और जो हमने ठंडा पराठा लिया है वो देखिए एकदम सूखा सूखा लग रहा है। खाने में भी बहुत ही सॉफ्ट है। आप एक बार ज़रूर से ट्राई करके देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के साथ घंटी को भी प्रेस करिएगा, ताकि मेरे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन यानी मैसेज सबसे पहले आपको मिले और आप उसे फटाफट से देख लें। Thank you.